अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. कभी ऑफ कैमरा कभी ऑन कैमरा, बहुत से काम ऐसे होते हैं जो हमें रेगुलर करने पड़ते हैं। क्लीनिंग, वाटरिंग, ये सारे काम, कभी सीड्स लगाना, कभी कलेक्ट करना, कभी प्लांट्स लगाना, कभी प्लांटर्स अरेंज करना। रेगुलर ही जब काम करेंगे ये सारे, तभी आप अपने garden को मेंटेन कर सकते हैं। तो आज जो थोड़ा बहुत मैंने काम किया आपके साथ शेयर करते हैं। बहुत अच्छे से वर्क हैं, एंजॉय करेंगे आप भी। जैसे कि मैं यहाँ पर आई हूँ, गोम्फ्रेने का एक प्लांट देखा मैंने जिस पर बीज तैयार हो चुके हैं। ये फूल तो काफ़ी दिन चलते हैं, लगे रहते हैं और जब सूख जाते हैं तो आप इसको ग्रो कर लीजिए। तो मैंने भी इन सीड्स को देखा और पास ही में एक प्लांटर पड़ा हुआ था। उस प्लांटर में मिट्टी काफ़ी दिन से भरी हुई थी, वीड्स उगाए थे, घास वगैरह, तो मैंने उसको क्लीन करके कल ही रखा था। तो हम इसी में इन सीड्स को डाल देते हैं, तब तक हमारे ये प्लांट तैयार हो जाएंगे। नए नए जो पुराने हैं वो तो सूख रहे हैं, तो न्यू प्लांट्स आ जाएंगे। और आपको क्या करना है, नॉर्मली इन सीड्स को इस तरह बिखरा देना है और थोड़ी सी मिट्टी लेकर ऊपर से डाल देना। वाटरिंग करते रहिए, आराम से ये प्लांट्स रेडी हो जाएंगे। वाटरिंग कर चुकी हूँ। वाटरिंग करने के बाद काफ़ी कुछ बिखर जाता है तो क्लीनिंग भी करना पड़ती है और कुछ प्लांटर्स भी रेडी करने पड़ते हैं। जब भी आप क्लीनिंग करिए, कबाड़ से कुछ ना कुछ हाथ में आ ही जाता है। तो आज मेरे हाथ में आ गया है ये Thermocol का बॉक्स। इसको हम यूज़ करते हैं। भाई कबाड़ दिखाई देगा तो क्या सोचेंगे, गार्डनिंग के लिए ही तो सोचेंगे कि ऐसे प्लांट्स इसमें लगा दिए जाएं जो ब्लूमिंग करें या तब तक तैयार हो जाएं जब तक उसका ब्लूमिंग का टाइम हो। तो ये मैंने शेयरिंग से लिया है। हमारे पड़ोस में मेरी एक डियरेस्ट सिस्टर है, उन्हीं ने हमको ये दिखा निकाल कर दिया है। तो हमारे पास और भी एमरिलिस लिली के बल्ब्स हैं जो कि फ्लावरिंग अब तक करते रहे हैं, हमने आपके साथ शेयर भी किए हैं। तो ये रखा हुआ था प्लांटर, यही दिखा मुझे, मैंने इसमें आधी सी मिट्टी भर दी है और इस बल्ब को इसमें ग्रो कर देते हैं। एक और ग्रो बैग देखिए, रूटीन में ये भी आता है, जब भी एक्स्ट्रा मिट्टी बनाकर रखते हैं और बच जाती है प्लांटर में भरने के बाद, तो मैं ग्रो बैग में भरकर रख देती हूँ। कटिंग्स लगाने के बहुत काम आता है। तो बस क्या करना है, मैंने उसी में से लिया, तैयार मिट्टी है, इतने दिन से रखी है तो हेल्दी भी हो गई है। थोड़ी सी मिट्टी रखते हुए इस पर और इसको मैंने कवर कर दिया है। देखिए फूल खिलकर सूख चुके हैं, वो स्टॉक में मुझे काटना है। तो यही सारे काम डेली के होते हैं जिसे मेंटेन किया जाता है garden को। प्लांट लगने के बाद ये पड़ा हुआ वेस्ट डब्बा कितना खूबसूरत लगने लगा है। और मैंने नॉर्मली कुछ नहीं किया, ये तो टूटा ही था और एक डोरी से मैंने इसको चारों तरफ से बांध दिया है। चाहते तो सेलो टेप भी लगा देते, लेकिन अभी तो मैंने बांध कर ही काम चलाया है। और इसमें ड्रेनेज होल तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। एक तो लाइट वेट है, टेरेस पर कोई ज़्यादा वज़न नहीं आता है, कैरी करने में, इधर से उधर रखने में बहुत हल्का होता है और ख़ूबसूरत भी लगता है। इसलिए Thermocol के वेस्ट कंटेनर जितने भी हों आप यूज़ कर लिया कीजिए। मैंने भी पिछले बार शिमला मिर्च लगाई हुई थी इसी कंटेनर में, तो वो भी एक है, किसी दिन शेयर करूँगी। अभी तक के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, रेगुलर वर्क अगर अच्छे लगे हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।